आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त सी वीडियो जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आप अपने घर में किस तरह से Kapron ko kalaf laga सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही आसानी के साथ ये काम किया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो दुआ है मेरी, आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। बहुत ही ज़बरदस्त सा मौसम हो रहा है और धूप निकली हुई है, <clears throat> सुबह सुबह का वक्त है। और जनाब मैं लगाने लगी हूँ आज अपने Cotton ke kapron ko kalaf। आज हमारे घर में कपड़े धुलाई हुए हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं आपके साथ भी शेयर करती चलूँ कि मैं किस तरह से अपने घर के जो भी हमारे जेंट्स के या लेडीज़ के हमारे कपड़े होते हैं Cotton के, और हमें उन्हें लगाना होता है kalaf, या आप इसे कुछ लोग maya भी कहते हैं, Starch भी कहा जाता है इसे। तो जी बहुत ही आसानी के साथ आप ये तमाम काम घर पे ही कर सकते हैं। बिल्कुल भी अब आपको laundry में कपड़े भेजने की ज़रूरत नहीं। तो जनाब यहाँ पे मैंने ले लिया है maya, इसे अरारोट भी कहा जाता है और ये बहुत ही आसानी से किसी भी सुपर स्टोर से आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैं गर, कर रही हूँ गर्म पानी स्टील की देगची में। जैसा कि मैंने पहले भी आपके साथ ये बात शेयर की हुई है कि आप जब भी कोई पानी गर्म करें किसी, किसी भी काम के लिए या कुछ पकाएं तो आप हमेशा स्टील का बर्तन इस्तेमाल करें, सिल्वर का ना लें। पानी खूब अच्छे से गर्म हो चुका है और मैंने Starch भी घोल लिया था। तकरीबन ये मैंने छः से चार सात चम्मच लिए इस, अरारोट के, और इसे पानी में घोल लिया। और दूसरी तरफ मैंने खूब पानी को अच्छी तरह से गर्म होने रख दिया था। अब जब हम इसे मिक्स करेंगे तो काफ़ी एहतियात की ज़रूरत होती है। अगर हम थोड़ी सी भी बद एहतियाती करेंगे या तेज़ी से डाल देंगे तो फिर क्या होगा कि एकदम से गुठलियाँ बन जाएंगी और ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो हमें इसी बात को जहन में रखते हुए बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता आराम से जो है इस kalaf को मिक्स करना है गर्म पानी में। ये देखें आप कि किस तरह से गाढ़ा हो गया है और साथ साथ आपने चम्मच चलाते रहना है। और या तो अगर आपका पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तो फिर आप बेशक चूल्हे को बंद कर दें और फिर उस गर्म पानी में ही आप maya mix करें। जनाब यहाँ पे तैयार हो चुका है मेरा maya और मैं जा रही हूँ वॉशिंग एरिया की तरफ ताकि मैं Kapron ko kalaf laga सकूँ।
जी तो मैंने यहाँ पे टब में पानी ले लिया है, कुछ सादा पानी, और मैं उसमें अब ये चार से पाँच चम्मच kalaf शामिल करूँगी। ये मैं एक सूट के लिए तैयार कर रही हूँ। जी, बहुत ही आसानी के साथ आपका ये तमाम काम हो जाएगा और बिना किसी परेशानी के। जी जनाब, यहाँ पे मैंने सूट ले लिया है और इसे मैंने डिप कर दिया है। बस मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए ही डिप करूँगी और अच्छे से, खूब अच्छे से इसे मैं निचोड़ के इसमें से पानी निकाल के मैं इसे तार पे फैलाऊंगी खुश्क होने के लिए। जी, अगर आपके वाइट कपड़े हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इसी kalaf वाले पानी में हल्का सा आप नील भी शामिल कर लें, ताकि जब हम Kapron ko नील लगाते हैं तो वो भी साथ ही इसके लग जाए। या अगर आपके काले कलर के कपड़े हैं या ब्लू है तो अक्सर क्या होता है कि जब हम kalaf लगाते हैं तो उस पर वाइट वाइट से धब्बे पड़ जाते हैं। तो ये सब काम आपने सेम इसी तरह से करना है kalaf lagane ka tarika, लेकिन उस पानी में आपने थोड़ा सा नील शामिल कर लेना है, तकरीबन आधा चम्मच के करीब, तो फिर आपके Kapron पे बिल्कुल भी धब्बे नहीं पड़ेंगे। चाहे वो शर्ट्स हों, ऑफिस जाते हैं जेंट्स और अच्छी लगती हैं, बहुत अच्छे कपड़े लगते हैं kalaf लगे हुए और ख़ूब अच्छे से प्रेस हुए हुए। तो जी हमारे घर के जेंट्स तो ज़रूर लगवाते हैं अपने Kapron पे kalaf. आप लोग क्या करते हैं और आप लोगों को कैसी लगी आज की मेरी ये सारी रूटीन, मेरा लगाने का Kapron ko kalaf, ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे जो मेरे पास मेरे अपने कुछ मलमल के दुपट्टे होते हैं नमाज़ वाले, या कोई मेरे Cotton ke kapde हैं चिकन के, तो मैं उन पे भी ज़रूर kalaf का इस्तेमाल करती हूँ। जी तो मेरे तमाम Kapron को लग चुका है kalaf. अब मैं इन्हें खूब अच्छी तरह से रस्सी पे छटक के डालूँगी। जितना ज़्यादा हम अच्छे से Kapron को छटकते हैं और उनमें से पानी निकाल लेते हैं, एक तो ये कि ये बिल्कुल सीधे हो जाते हैं, आपको प्रेस करने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होती और सूख भी जल्दी जाते हैं। तो आपने यही करना है कि ज़रूर kalaf वाले Kapron को अच्छे से झाड़ें। ये देखें बिल्कुल सीधा हो जाएगा। जब आप प्रेस करेंगे तो बहुत ही आसानी होगी आपको।
यहाँ पे मेरे तमाम Kapron ko kalaf लग चुका है और मैंने रस्सी पे उन्हें फैला दिया है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए हैक्स के साथ, किसी नई रेमेडी के साथ। जब तक मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।